सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Power लिमिटेड को लेकर। Adani Power के अंदर आप लोग देखोगे आज हमें लगभग साढ़े तीन परसेंट के आसपास जो शेयर है वो चलते हुए नजर आया। तीन सौ बत्तीस रुपये सत्तर पैसे के भाव पर क्लोजिंग दिया है। ऐसे में कल के इसके लेवल्स कैसे रहेंगे वो जानेंगे डिटेल में। साथ में आप लोगों ने देखा होगा भी आज Adani Group के लिए काफ़ी बड़ा दिन था और इसी दिन एक बहुत बड़ी अपडेट भी आते हुए नजर आई है, वो हम आपको डिटेल में बताएंगे आगे अगर अपडेट क्या है और उसका कितना इफेक्ट हमें जो है आने वाले टाइम में स्टॉक्स के ऊपर देखने को मिलेगा Adani Group के शेयरों के ऊपर। वहीं आप लोग देखोगे जो वॉल्यूम आई है अट्ठाईस पॉइंट दो मिलियन यानी कि दो करोड़ बयासी लाख के करीब हमें जो है वॉल्यूम लगते नजर आई है। तो चलिए अभी जानते हैं डिटेल में। और आज जो रिपोर्ट रिपोर्ट के ऊपर जो फैसला आना था एससी का, सुप्रीम कोर्ट का, उसकी जो हियरिंग है वो आगे बढ़ा दी गई, यानी कि आज जो है सुनवाई नहीं हुई उसके ऊपर। आज जो अभी तीन सौ सत्तर धारा से रिलेटेड कुछ मामले थे उनके ऊपर जो अभी उन्हीं का निपटारा किया गया है। इसकी जो हियरिंग है वो आगे कर दी गई है। आगे क्या डेट रहने वाली है हियरिंग की वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो चलिए फटाफट से देखते हुए साथ में डिस्कस करेंगे तीस तारीख यानी कल के दिन अडानी पावर्स के कैसे लेवल्स रहने वाले हैं। तो चलिए अभी सबसे पहले जो खबरें आई है ना निकल कर वो आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे हिंदुस्तान के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हमें जो अभी अपडेट देखने को मिली है। इस अपडेट के जरिए हमें क्या देखने को मिला है वो यहाँ पर आप लोग देखोगे। हिंडनबर्ग संकट में अडानी के शेयरों पर शॉर्ट सेलिंग का दांव, बारह कंपनियों ने जो अभी आप लोग देखोगे तगड़ी कमाई की है। ये बहुत बड़ा खुलासा हमें देखने को मिला और रिपोर्ट के अंदर जो अभी इसके बारे में डिटेल में जानकारी दी है। आप लोग देखोगे टॉप सेलर्स जो जो शॉर्ट सेलर्स है, टॉप शॉर्ट सेलर्स में दो भारतीय कंपनियां और एक विदेशी बैंक की भारतीय शाखा शामिल है। विदेशी बैंक है और जिसकी भारतीय शाखा है वो भी शामिल है इसे पूरे के पूरे शॉर्ट सेलिंग के अंदर। भारत की एक कंपनी नई दिल्ली में और दूसरी कंपनी मुंबई में रजिस्टर्ड है। और जो दिल्ली वाली कंपनी है ना भाई, इसके ऊपर आप लोग देखोगे जो सेबी है इसके द्वारा आदेश भी पारित किया गया है हेरफेर को लेकर, जो ना भी गलत अफवाहें फैलाने को लेकर। इसी के लेकर यहाँ पर आप लोग देखोगे उनतीस तारीख आज के दिन आप लोग देखो अभी सुबह की ये खबर है, बड़ी अपडेट है भाई। हिंडनबर्ग रिपोर्ट की वजह से भले ही अडानी के जो शेयर है वो में भारी गिरावट पर आई हो, लेकिन इस माहौल का फायदा बारह कंपनियों को मिला। जांच एजेंसी ईडी के मुताबिक विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों और विदेशी संस्थागत निवेशकों यानी एफपीआई और एफआईआई सहित एक दर्जन कंपनियों ने अडानी के शेयरों में शॉर्ट सेलिंग के जरिए तगड़ा मुनाफा बनाया है। तो ईडी ने भाई आप लोग देखोगे निरंतर जो जांच है वो की और पिछले महीने ईडी ने जो सेबी है उसको बताया कि इस शॉर्ट सेलिंग के अंदर 12 कंपनियां शामिल थी जिन्होंने ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पब्लिश होने से पहले यहाँ पर अपनी शॉर्ट पोजीशन बना ली थी। रिपोर्ट पब्लिश होने से पहले ही इन्होंने जो है यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना ली और उसके बाद रिपोर्ट पब्लिश हुई है। तो ऐसे में यहाँ पर जो है ये तगड़ा मुनाफा बनाया गया है। क्या कहना है जांच एजेंसी का यानी ईडी का? बीते जुलाई महीने में बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी के साथ साझा किए गए अपने निष्कर्ष में ईडी ने कई दावे किए हैं। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर के में आप लोग देखोगे हवाले से बताया गया है कि कुछ शॉर्ट सेलर्स ने कथित तौर पर 24 जनवरी को हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट प्रकाशित होने से दो तीन दिन पहले ही शॉर्ट पोजीशन जो है इसके अंदर ले ली थी और कुछ अन्य ने पहली बार यहां पर आप लोग देखोगे शॉर्ट पोजीशन लिए थे। सूत्रों के अनुसार अडानी समूह के शेयरों से कमाने वाली 12 कंपनियां या संस्थाओं में से तीन भारत आधारित हैं, वहीं चार मॉरिशस में और एक सॉरी एक एक जो हमें फ्रांस, हांगकांग और कैमन द्वीप, आयरलैंड और आप लोग देखोगे लंदन में स्थित देखने को मिली। हालांकि किसी भी एफबीआई, एफआईआई ने आयकर अधिकारियों को अपनी स्वामित्व संरचना का जो खुलासा है वो नहीं किया है। तो ये अपडेट आते हुए नजर आई है। ईडी की एक बहुत बड़ी जो पहल थी वो उन्होंने अपना जो काम है वो यहाँ पर बाखूबी तरीके से किया है। और अगर Adani Group इस मामले के अंदर क्लीन चिट Adani Group को मिल जाता है तो यहां से आप लोग देखोगे जिन भी कंपनियों ने यहां पर शॉर्ट सेलिंग करके मुनाफा बनाया है, भाई पहले शॉर्ट पोजीशन बनाई है, उनकी वाट लगने वाली है। ठीक है, तो यहां पर एक बहुत अच्छी खबर आप लोग इसको मान भी सकते हो। साथ में देखो भाई कुछ एक मामलों में दोषी पाया गया है Adani Group, जैसे कि आप लोग देखोगे डिस्क्लोजर रूल्स को लेकर दोषी पाया गया है, कुछ लिमिट्स होती हैं उन सबको लेकर दोषी पाया गया है, उनके खिलाफ आप लोग देखोगे जो अभी सेबी जुर्माना लगा सकती है, फाइन लगा सकती है, जो कि एक करोड़ तक का हो सकता है। तो ये भी आप लोग देखोगे हमें अपडेट के जरिए पता चला है। तो चलिए भाई अब आपको बताते हैं हियरिंग की डेट। हियरिंग की डेट देखो भाई, मैंने तो कहीं पर ऐसा I think देखा नहीं है कि नेक्स्ट हियरिंग डेट कब की होगी, लेकिन एक कमेंट मैंने देखने को मिला कि 11 सितंबर जो है अभी उसके द्वारा ये अगली नेक्स्ट हियरिंग देखने को हो सकती है। वही उन्होंने कहीं पर पढ़ा होगा, मैंने तो ऐसा लगभग आर्टिकल्स देखे हैं, ठीक है, और इनकी साइट्स पर भी जाकर देखा, मेरे को कहीं पर भी देखने को नहीं मिला है कि नेक्स्ट हियरिंग 11 सितंबर की होगी या फिर इससे पहले और बाद में होगी। I think उन्होंने भी कहीं ना कहीं पर देखो भाई पढ़ा होगा, देखा होगा कि नेक्स्ट हियरिंग 11 सितंबर को होने वाली है। तो चलिए अब देखते हुए Adani Power से रिलेटेड कल के क्या लेवल्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी Adani Power के अंदर काफी अच्छा डाटा देखने को मिला। प्रीवियस क्लोजिंग है 321 के आसपास, हाई स्टॉक ने लगाया तीन सौ, सॉरी तीन सौ बाईस के भाव पर ओपन हुआ, 338 का हाई लगाया, 315 का लो। हमने आपको इसके अंदर पोजीशन लेने के लिए बोला था जब ये शेयर 325 के आसपास, 324 के आसपास था, वहां पर हमारा नीचे में सपोर्ट क्या था तीन सौ पंद्रह रुपए का हमारा सपोर्ट अगर ब्रेक होता है नीचे में तो स्टॉक से एग्जिट मारो, इसके ऊपर में रहे तो स्टॉक के अंदर मैंने बैठने के लिए बोला। उसके बाद जो शेयर है वो तीन सौ अड़तीस रुपये पिचासी पैसे का हाई लगाते नजर आए हैं। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे लगभग एक लाख सत्रह हजार क्वांटिटी का एक सेल ऑर्डर लगते नजर आए। डिलीवरी पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो लगभग सैंतीस सत्ताईस परसेंट के करीब जो डिलीवरी है वो उठाई गई है। डिलीवरी थोड़ी कम उठते नजर आई है, साथ में एक सेल ऑर्डर है तो कल के दिन स्टॉक के ऊपर थोड़ा दबाव बढ़ सकता है, लेकिन एक दो अच्छी अपडेट आई तो स्टॉक्स में फिर से रैली बनेगी। तो चलिए अब देख लेते हैं भाई इसके चार्ट पर लेवल। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी दोपहर में मैंने आपको ये लेवल्स इसके दिए थे। यहाँ से स्टॉक में एक अच्छी रैली फिर से बनी है। ऊपर में इसका रेजिस्टेंस था तीन सौ बत्तीस रुपये पिचासी पैसे का। आई थिंक स्टॉक ने इसको ब्रेक किया है लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया इसके ऊपर में। उसके बाद यहाँ से आप लोग देखोगे भाई यही इसका कल का जो ना भी ऊपर में रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। अगर स्टॉक इस लेवल को आ, कल के दिन ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है फिर आप लोग देखोगे स्टॉक आपको ऊपर में नेक्स्ट हियरिंग तक आप लोग देखो साढ़े तीन सौ रुपये तक के टारगेट दिखा सकता है। बट नीचे में सपोर्ट क्या रहेगा नेक्स्ट हमारा वो है अभी तकरीबन तीन सौ सोलह रुपये के आसपास का। तो ये आप लोगों को जो ना अभी एसएल लेके चलना है, तीन सौ सोलह का नीचे में एसएल और टारगेट ऊपर में इसके रहने वाले हैं साढ़े तीन सौ के आसपास के। तो देखते हुए और क्या कुछ अपडेट निकल कर आती है इसके रिगार्डिंग। जो कुछ भी अपडेट आएगी वो Adani Group से रिलेटेड या Adani Power से रिलेटेड या Adani Group के किसी भी शेयर से रिलेटेड वो आपसे मिस नहीं होगी। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, आपको जो अभी जैसे अपडेट आती है वो आपको हमारे चैनल पर मिल जाता है। And thank you for watching the video.